आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार नमस्कार मैं हूँ तरशला यादो स्वागत है आप सभी का हमारे खास शो हर शहर प्राइम रिपोर्टर में अपने इस खास प्रोग्राइम में हम आपको प्रदेश की कुछ बड़ी खबरों से रूबरू करवाएंगे और जानेंगे जनता से जुड़े मुद्दो के बारे में और हमारे रिपोर्टर बताएंगे अपने अपने शहर का हाल तो रुख करेंगे पहले जिले की खबर की ओर सीयम योगी आदे तिनाथ ने आज इपेंशन पोर्टल का शुबारम किया वही लोग भवन में स्काउट घाटन किया गया जो इस पोर्टल के शुबारम के बाद अब पेंशनरों को ओफिस के चकर नहीं काटने पड़ेंगे और लाइन रजिस्ट्रेशन करके आसानी से भुकतान मिल सकेगा इस उसर पर सियम योगी ने कहा उत्तर प्रदेश वसासन के द्वारा आज इपेंशन पोर्टल का शुबारम किया जा रहा है जिसमें 11.5 लाग कार्मिक सीधे सीधे लभान विथ होंगे और इस सुविधा के साथ ही साथ जितने भी शौमिक होंगे उनको सीधा लाव मिल सकेगा आसानी से ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करके आसानी से भुकतान उन्हें मिल सकेगा आज एक एहम फैशला मुख्यमंत्री योगी अदितनाथ द्वारा लिया गया है पेंशनरों को यह सौगात दिया गया है इपोर्टल का शुबारम किया गया है डिजिटल इंडिया की तरफ हमागरशर है डिजिटल हर किसी को सारी चीजे पहुचाने की कोशिश की जा रही है ताकि हर इंसान अपने हग तक बहुच सके अपने हग से अचूता ना रह सके इसी के चलते इस पोर्टल की शुरुआत की गई है डिजिटल इंडिया की तरफ एक और कदम हम आगे भड़े है पेंशनरों को फाइदा देने के लिए वही इस खबर पर लखनाउ से हमारे समवदाता विभानशू हमारे साथ जुड़ चुके हैं जिनसे हम जौनेंगे इस खबर पर और अधिक जौनकारी विभानशू आज लखनाउ से जो ऑनलाइन रजिस्टेशन करेकर आसानी से भुपतान मिल सके और इसमें क्या-क्या कुछ फाइदे हैं आप बताईए जेत इसलाब को बतादे कि इसमें जो भी अब रिटायर करनचारी होंगे उनको जो फाइल को फाइलों को लेकर अनेक कार्यालों में जाकर सत्यापित कराने के बाद इनको इसमें पेंसन मिलता था सब्मिट करके और अपने पेंसन को महज तीन दिनों के अंदर वो पास सकेंगे साथी साथ जो पीएफ और जीपीएफ होता है वो रिटायर करनचारी जल से जल पास सकेंगे जेत इसलाब जी बिल्कुल किस तरह से और कितना फाइदा जो उत्तर प्रदेश के पेंसनर है उनको मिलेगा और कितनी खुशी देखने को मिली है पेंसनर में विभांचू क्योंकि आप कारिकरम के दौरान वहाँ पर मौजूद थे वहां के लोगों का क्या कुछ कहना इस योजना के बा था क्योंकि आम तो पर आप देखती हैं कि कोई विटायड कर्मचारी होता है तो तमाम जगे अपने फाइलों को ले जाकर सत्यापित कराता है तो वहीं इसको आसान बनाने के लिए ई-पोर्टल पे सभी दस्तावेदों को जमा करेंगे उसको अपलोड करने के बाद सभी भ पारयालों घूमने के बाद होता था तो इस इलेक्ट्रानिक विधी से यह काम जल्द से जल्द हो सकेगा वहीं आपको बताएं कि जो पैंसेनर हैं या जो जल्द ही वेटायर होने वाले हैं उनके लिए बेहद ही खुसी का दिन है क्योंकि उन्हें अब चक्र कम लगाने तो आपने सुना कि किस तरह से इस जब इपेंशन पोर्टल का शुबारम किया जा रहा था तो प्रदेश तमाम जो पैंशनर हैं जो अल्देश लोग हैं वहाँ पर पहुचे थे उन्होंने यह जो सौगात मुख्यमंतरी द्वारा दी गई है इस योजना कि उसका स्वागत भी किया है लकनाओ में अंतरास्ट्रिय श्रमिक दवस पर हुए कारिक्रम गिप्टिसियम केशो प्रशाद मौर शामिल हुए कारिक्रम के दवरान केशो प्रशाद मौर ने श्रमिकों का समान किया सभी श्रमिकों को मजदूर दिवस की बधाई दी केशो प्रशाद मौर न सम्मानित किया अंतराष्ट्य श्रमिक दिवस के मौके पर कारेक्टर में उन्हें सरकत किया साथी साथ उन्हें महिला सशक्ती करण को बढ़ावा देने की भी बात कही वैस कबर पर दिछो अनकारी के लिए समवदाता विभान्शू हमारे साथ जुड़ चुके हैं आजकेश प्रशाद मोर्यत अंतराष्ट्य श्रमिक दिवस के मौके पर सम्मानित की हैं किस तरह की उत्सा श्रमिकों में देखने को मिली जे इत्रिसला आपको बता दे कि अंतरास्तिय मजदूर दिवस के औसर पे आज इंद्रागादी पतिस्थान के अंदर में स्वामिकों का समान समारोर रखा गया था जां उसके तरे बाद गिस वांगर में हम बैठे हैं वहांगर आप के ही द्रे तो कहें ऊत्र में योग्दान उन्हें सब चीजों को साथ में कहते हुए उन्हें तमाम स्वधिकों को मद्पे बुला कर संप मांदिया साथ ही साथ वहाँ मजूद महिला स्वधार्रण को महिला सभ्र tag करन की जो तमाम है योजनाय हैं उससे रूबरू कराते हुए कहा कि हर एक वर्थ के बीच महिला ससक्तिकरण को ले कर जागरुता होनी चाहिए वही आपको बतादे कि इंडरागदी पतिस्थान में ये कारीक्रम 12 बजे रखा गया था वही तीन बजे के करीब आपको बताएं कि उत्तरव देश के स्व्रम एवं सेवाजन मंत्री अनिल राजभर की पस्तिती में एक कारीक्रम रख्या गया जिसमें जो राज्य मंत्री है वह भी मौझूद रहें साथी साथ है जो आपके स्व्रम आयूकत है राज सेखा वह भी साथी साथ स्व्मिक को बच्चे उनको स्कूल जाते पॉफा के साइकल दी गई साथी सथ जो स्व्मिक हैं उनको कई सारे पुष्णा रासी धी गई जी भांचो बहुत हो शक्तिकरण मेन लक्ष भारतिय जुन्ता पाटी का ऐसे डिप्टी शेम केश्व प्रशाद मौर ने कहा इसे में महिला श्रमिक जो वहाँ पर उपस्थित थी भारी बात्रा में महिला श्रमिक भी वहाँ पर उपस्थित उन्हें क्या कुछ खुशी देखने को मिली क्या कुछ उन्हेंने अपनी खुशी जाहिर की है जी बेशक है त्रिसला आपको बताएं कि उनके तरफ से ये कहा जा रहा था मीडिया बाइट्स में कि पहली बार कोई सरकार महिलास सक्तिकरन का एक बहतर मिसाल पेश कर रही है साथी साथ हर रर्ण की बात पे कहीं ना कहीं वो मुखेमंत्वी की बातों से कायल दिखने और अगर देखे तो तमाम ऐसी घटनाय आती है तो कहीं ना कहीं उनके अंदर वी अब जागरुकता जा रही है कि हम जो महिलास सक्तिकरन की बात की जा रही है वो ग्रामीर के साथ सहरी के साथ साथ ग्रामीर छेतरों में की जा रही है चाहे बात की जाए तो अमीरों के साथ साथ जो गरीब है जो स्वामिक है उनके लिए बात की जा रही है तो कहीं न कहीं उनके लिए एक हर्ष का दिन है और उनकों ये सम्मान जब उन्हें दिया गया साथी साथ उनके सक्की करण की बात की गई तो उनके आखों में कहीं न कही वो खुसे दिखवाई थी जो पहले दिखने चाहिए थी जी बिलकुल विभांचो तमाम जुआनकारी के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद पुर्वांचल एक्सप्रेस्वे पर आज से टोल लगेगा पुर्वांचल एक्सप्रेस्वे पर यूपिडा ने तेरे टोल पॉइंट बनाए हैं बता दे कि दिवरियों और लखनव के महोरकला में दो मुख्य टोल हैं एक्सप्रेस्वे पर बीच के एंट्री पॉइंट पर ग्यारे चोटे टोल हैं और पुर्वांचल एक्सप्रेस्वे पर कूल टोल टैक्स आट सो तैतिस रुपए होगा और पुर्वांचल एक्सप्रेस्वे पर टोल टैक्स वे 25 प्रतिशत छूट मिलेगी। भूमाफियाओं के होसले बेहत बुलेद नजर आ रहे हैं जब 2017 की कुरसी पर मुक्यमंत्री योगी आदेतिनात बैठे थे तो उनका एक एहम योजना था भूमाफियाओं से मुक्ति लिलाना और उन्होंने लगातार इस पर एक्शन लिया काम भी किया कई भूमाफियाओं के अवैद कब्जों पर बुल्डोजर भी चला लेकिन इस सब के बीच जो भूमाफियाओं है उनकी जो मनमर्जी है वो भी कम होते हुए नजर नहीं आ रही है उनके होसले बेहत बुलंद है सचाई विभाग की जमीन पर भूमाफियाओं ने कब्जा कर लिया और भूमाफियाओं के होसले बेहत बुलंद है मुख्यमंद्री के जो सपना है भूमाफियाओं से मुक्ति दिलाना एंटी भूमाफिया जो एक योजना चलाए गई थी उसके तहत भूमाफियाओं से मुक्ति दिलाना उस पर सीधा पलीता लगाने का कार इन भूमाफियाओं किया ज़ा रहा है इन सबके भी सबसे बड़ा सवाल उटकर यह आता है कि जब कानून इतना सट थैं के खिलाफ कारिवाई लागतार इनके खिलाफ की जा रही है तो किसके सहे पर यह ऐसी फिर से कब जो जमीने हैं उन पर कब जो जमा रहे हैं अवैद तरीके से निर्माड कर है इस कबर प्रदीक जो अनकारी लिए समवादाता उपेंद कानपूर से हमारे साथ जुड़ चुके है उपेंद्र क्या कुछ यह पूरा मामला है भू माफियाओ का अगर बात के जो उपेंद अस्ताना तो जिस्तर से लगातार जो 2017 में मुख्यमंद्री की कुर्सी पर योगी अधितनात बैठे थे तो उनका एक जो एहम योजना था एंटी भू माफिया उसके तहत कारिवाई की जा रही है कई अवैद जो कब्जे है भू माफियाओ के उस पे बुल्डोजर भी चला जा रहा है किस उसके बावजूद भी किसके से पर यह भू माफिया इस तरह के कृत्तिक कर रहे हैं आपको बताते चले जिस यह बैवान से पुरूबा छेत के लखें खड़ेव है यहां पर समाजवाजवाजी पार्टी के जो है एक हाट सीट जिसको बलते हैं यह मुलान सिंग आदो के जो एक ननिहाल पर और यह जो है आप इस लिए आप पर जो आजे डीम हो और चाहे जि प्राइम टीवी के समवर्दाता विद्याले पहुचे तो सहाय का अध्यापक और एक शिक्षा मित अनुपस्थत मिले वही स्कूल के ही एक कमरे में आगनवाडी केंद्र भी है जुसमें ताला लगा था गावालों ने ये भी बताया कि इन्होंने बी आर्सी कारयाले जुआ कर लापरवा अध्यापकों के खिलाब शिकायत भी की थी लेकिन लेकर के ताकि कोई बच्चा सिक्षा से अचूता ना रह पाए हर बच्चे को सिक्षा का हक है हर बच्चे को सिक्षा मिलनी चाहिए कई तरह के अभ्यान भी चलाय जा रहे हैं कई तरह की योजदाय भी लाई जा रही है लेकिन इन सब के बीच जो अध्यापक है उनकी बड अगतार स्कूलों में अनुपस्थित रह रहे हैं, हाली में कई तस्वीरे अलग-अलग जगहों से सामने आई थी, जहां पर बच्चों दौरा कहीं पर सोशाल साफ कराय जो आ रहा था, तो अलग-अलग तरह के चीजें निकल के सामने आई थी, वही, अब ये जो खबर चुं मामला बताया जारा, जहां पर आए दिन अध्यापक लेट से आते हैं, जो साड़े साथ बजे का टाइमिंग दिया गया है, बट उसके बाद वह आते हैं, लग-बग नौ बजे कहीं ने कहीं सिच्छा विभाग की बड़ी लपरवाई में रहे हैं, जिसके कार से बच्चे स आमें से उनको पढ़ाई सिच्छा दे नहीं पाई, जिसके सरकार कहीं बड़े वादे भी करती है, कि सिच्छा के हर पहलू पर सरकारी स्कूलों को सिच्छा दी जाए, जो अध्यापक के कहीं ने कहीं इसकी बड़ी लपरवाई आ रहें, अध्यापक ही टाइम से नहीं आ तो क्या बच्चे भी क्या पढ़पाएंगे, और यहीं कहीं बहुत लपरवाई देखने को भी रही है, आजए तक किसी अपर अधिकारी ने इस पर कोई अभी कारिवाई नहीं क्या या फिर कोई जायजा नहीं लिया अभी तक? मैं अपर अधिकारी एविएस्टे से मैंने बात भी किया इस बात का ओगत भी करा रहा है, लेकिन बट वो बोलें कि हम इसके बारे में लोटीस भेजेंगे, जो भी उपस्रती नहीं आ रहे हैं, उनकी उपर करवाई जल से जल की जाएगी, और उनका एक मा का सेलेरी भी धन्यवाद बने रही आप हमारे साथ, खबर चंद ओली से हैं, जहां अगोशित बिजली कटोती से लोग काफी परिशान है, बता दे कि जनपद में ग्रामीड इलाकों में जबट दस बिजली कटोती हो रही है, जिससे लोग काफी आक्रोशित हैं, ग्रामीडों द्वारा बिजली कटोती को लेकर लगतार उच्च अधिकारियों से शिकायत की गई, लेकिन सुनवाई ना होता देख, आक्रोशित लोगों ने जिला मुख्याले पर धरना प्रडर्शन शुरू कर दिया, इस दौरान उद्धर प्रदेश के उप मुख्यमंतरी ब्रजय सपाठक चं समने आगे और धरने को समर्थन देते हुए, धरना स्थल पर पहुंचे साथी, प्रदेश सरकार और विजली बभाग के खिलाब चम कर नारेबाजी भी की, आक्रोशित लोगों ने मांग की कि जल से जल बिजली आपूर्ती सुचार रूप से बहाल किया जाए, इस कबर पर अधिक्षो अनकारे के लिए समवादा था, जित हमारे साथ जुड़ चुके हैं, जित क्या कुछ ये पूरा मामला है बजली कटौती का? कितने किसान, लोग किसान पानी फनने के लिए महताज हो जाए, तो नहीं कहीं, ग्रामिर भी सुच भी नहीं पार, कहीं कहीं बहुत लपरवाईया आ रही है, अब मैंने सीडियों से कई बार इस बात का ओगत भी कर रहा, वरकिन इस पे कोई नहीं बिजली के लिए सुधार किया जाएगा चंदोली जी ले पे, जो तुमाम चुनकारी के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद अजीद, आज के हमारे खास कारिकरा महरे शहर प्राइम रिपोर्टर में इतना ही देश दुनिया के और ताज और तरीन खबरों के लिए देखते रहे है, प्राइम टीवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार